कैसे हैं आप सब लोग चैप्टर वन जो हम लोग ने पढ़ा लास्ट क्लास में मैनेज्मेंट उसके मैंने पूरा का पूरा इंपोर्टेंट एंप्सीक्यू के वीडियो मैंने अप्लोड कर दी है वह सारा का सारा आप देख लिना ऐसे ही मैंने के एकन एंपने एकनोमिक्स और वाइवन बिसनस ट्रैडिवी सारे के सारे के वीडियो बेर हूं पता है कि पेपर में 20 अने वाला है यानि कि one mark question इसमें the blanks भी हो सकता है आपका matching भी हो सकता है true false भी तो अभी second chapter के जितने भी single mark के questions है mcqs वह हम discuss कर लेते हैं वीडियो पॉस्ट करके आप answer दे सकते हो अपना फिर चक कर लेना कि आपका answer मेरे से match करता है कि नहीं ठीक है इस सिस्टम के अंदर हम क्या करते हैं कि एक limit बना देते की हंडेड फी सब्सक्राइब उनको rate मिलेगा 10 रुपे जो 100 से 120 बनाें का उनको rate मिलेगा बारा रुपे का और 120 से बनाइगा उनको रेट मिलेगा पंदर रुपे का इससे होता क्या है जितना ज्यादा output आप बनाओगे उतना ज्यादा ही क्या मिलेगा आपको wage मिलेगा इससे हर एक employee चाहेगा कि वो कम से कम category 120 to 150 के अंदर fall करें ताकि उनको पर rate का जो पर piece का जो rate मिले वो मिले 15 इससे क्या होगा जो efficient worker है जो जल्द जल्दी काम करते हैं अच् efficient worker है कौन inefficient worker तो यह टेलर ने क्यों दिया है technique ताकि जान सकी efficient worker कौन है experience of customer customer कभी भी फॉर्म नहीं करते principles propagation of social scientist नहीं सही answer by the experience of manager manager के experience हाला कि टेलर सजेस्ट करते हैं कि manager की experience से नहीं होना चाहिए scientific observation scientific experiment होना चाहिए बट यहां पर ऐसा कोई नहीं है तो option भी जो है यहां पर suitable option आपको जो सबसे बेस्ट option है उसको select करना होता है तो यह option भी जो है व principle of division of work तो division of work का मतलब क्या होता है complete work को इंसान नहीं कर सकता इसलिए छोटे-छोटे portion को हम क्या करते हैं पूरे work को छोटे-छोटे पार्टें बाट देते हैं और हर एक individual को हम लोग एक काम देते हैं ताकि वही काम करते करते हो क्या हो जाए उस पर expert हो जाए और class company के लिए जल्दी production करें without any wasted job resources तो इसमें चारो option में से division work को कौन सबसे ज्यादा अच्छे से डिस्क्राइब कर रहा है work should be divided into small task labor should be divided resources should be divided among jobs और लेट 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 लेट्स तू इसको सही option option पर यह है यानि कि जो वर्क है वो डिवाइड होने चाहिए छोटे-छोटे टास्क में next according to the principle of scientific management ध्यान रखना सेंटिफिक मतलब यह बात करेगा टेलर की ठीक है आपको कुछ ना कुछ उसके लिए reward पे करना चाहिए इसे कौन साब बताता है बताओ आप मेंसे इसका option करेक्ट है option पर बीयानी cooperation not individualism आपको सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचना है अगर उनकी suggestion से आपकी organization को फाइदा हो रहा है तो you must share amount of profit to them also आपने उनको profit का एक हिस्सा दे देना है यानिकि reward दे देना है उनको उनकी suggestion के लिए option number बी जो इसका करेक्ट है question 5 which of the following is not a principle of management given by टेलर के principle कौन सा नहीं है तो आपको यह दूसरे नंबर पर दिख रहा है functional फॉर्मेंशिप यह टेलर के techniques है टेलर का principle नहीं है टेलर के technique में एक study और आता इसको बोलते है work study work study work study is the sum of fatigue study time study method study and motion study इनको मिला के क्या आता है work study तो एक हो गया work study एक हो गया functional फॉर्मेंशिप डिफरेंशियल पीस वेजरेट सिस्टम जो functional फॉर्मेंशिप है इसके अंदर एक यह होता क्या फॉर्मेंशिप कि एक इंसान सारे काम में expert होगा नहीं तो टेलर ने हर ग्रुप में आठ मतलब कि चार चार बॉस के लिए बोला है दो ग्रुप होते है एक ह इस एक और ऑप्शन आए जो कि टेलर का कोई भी प्रिंसीपल नहीं है एक टेक्नीक है इस प्रिंसीपल मैनेजमेंट कैसे डेवलप किया जाता है ऑब्जर्वेशन करके बिलकुल क्योंकि हम बारबार ऑब्जर्वेशन करते हैं एक्सपरिमेंट करते हैं अलगले इंप्लय वो कॉनसा स्टेटमेंट गलत है तो सबसे पहला पढ़ते हैं क्या है जो है वो माइनिंग इंजीनियर थे जबकि टेलर थे एक प्रिंशिपल्स आर अप्लीकेबल इंस्पियूगूशन सूब करेक्त है हैं घी ओल्स के प्रिंसिपल जो है वह सै ईप्लाइज होता है देलर के जो प्रिंसिपल है वह उनिवर्सल Hershel सिटूएशन मैं य्छैंड तो यह इस डिये यह तो सार्द किसी के भी principle जो है यह universal application नहीं है एक बार आपने नियम बना दिया तो वो हमेशा चलता रहेगा ऐसा नहीं है वक्त बदलता है तो लोग बदलते हैं उनका नेचर बदलता है उनकी requirement बदलती है उनकी सोच बदलती है तो principle जो है वो different person के लिए different होता है और कई बार क्या एक ही principle क्या है अलगलग person पर किसी पर काम करता है किसी पर नहीं करता तो इस सिर्फ guidelines से यूनिवर्सल नहीं है तो इससे मेरे इसाब से बी जो है अभी गलत है बाकी सी और डी बी पढ़ते हैं हम लोग फ्योग प्रिंसिपल वर फॉर्म थू पर्सनल एक्सपिरियंसर प्रिंसिपल पर्सनल एक्सपिरियंजरी वहता है जब कि यह जो प्रेंसिपल है वह टॉप लेवल और दोसरा जो है rule of thumb, rule of thumb वाला है, cooperation not individualism है, इस सारे principle है, तो इसका गलत option है, वो option number B है, 8 question, an employee directly contact the CEO, देखो एक employee है, directly किससे contact करता है, CEO, जो top level का employees है, top level का manager है, CEO, Chief Executive Officer, उससे connect करता है, contact करता है, काम की complaint करने के लिए, तो कौन सा principle नहीं follow हो रहा है, which principle is violated, that is scalar chain, आप सबको पता होगा, scalar chain क्या होता है, जहां पर information को line by line pass करना पड़ता है, लेकिन, आप लोग मुझे comment section में फटा फट जल्दी से बता दो, कि अगर कोई urgent information है, तो हम अगर line by line ही सबको pass करेंगे, तो बहुत delay हो सकता है, और बहुत immediate information, तो tailor ने क्या क्या एक shortcut दिया है, जहां पर directly class A, जो है, वो Z से contact, directly कर सकता है shortcut, इसको क्या बोलते हैं, ठीक है, comment section में फटा फटा फट मेंशन करो, अगर आपको आता है तो, ठीक है, 9, same battery can be used in different mobile phone, in a particular brand, किसी एक brand, माल लेते हैं, यह Samsung brand है, तो Samsung brand के, एक ही जो battery है, वो अ technique of scientific management, तो कौन सा technique है, standardization, simplification, method study and functional formantship, नहीं है, method study नहीं है, यह standardization, मतलब एक standard product बनाओ, जो हर किसी के लिए apply हो जाए, जैसे class normally क्या होती है, अगर आप market में कोई t-shirt खरीते हो, normally, यह t-shirt जो है, यह हर किसी के on average, हर किसी के size के लिए applicable है, तो इसलिए इसको बोलते है, standard product है यानि कि normally हर जिए इसको use किया जा सकता है, इसका सही option है, option number 1, 10th question, which of the following statement is true, with reference to principle of management, कौन सा true है, तो principle management are yet to be evolved, are have evolved, principle of management are continuous process of evolution, तो C option correct है, जो principle of management है, वो continuous process evolution का, यानि कि time to time principles, जो है, वो बदलते रहते हैं, बनते रहते हैं, by profession FW Taylor was, FW Taylor जो थे, वो क्या थे by profession, आप मुझे बताओ, mechanical engineer थे, mining engineer थे, psychologist थे, psychologist थे, human resources officers थे, तो फटा-फट जर आप मुझे बता दो, कि FW Taylor थे, वो क्या थे, correct option है, option A, mechanical engineer, ठीक है, उमीद है, आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, प्लीज एक लाइक जरूर करिए, और comment section mention करना है, कि 20 में से आपकी कितने marks आए, और मैंने ऐसे हर एक chapter की वीडियो बना रखी है, तो please जाओ, जाके देखो, इसके बाद और अपनी practice करो, कि आपकी कितने marks आते हैं, management should find one best way to perform a task, management को find करना है, एक best way जो काम को करना है, which technique of scientific management is defined in the sentence, best way, यानि कि manager को अलग-अलग method से production करके देखना है, और जो method सबसे best होगा, उसी method को select करना है, that is method study, तो चुशन में 12 का option, बडड़ी जो है, वो correct है, next, the principle of management do not provide ready-made straight jacket solution to all the management problem, because, यानि कि principle of management, जो है, एक straight jacket solution नहीं है, हर problem के लिए, वो change होता रहता है, because principle of management, क्या है, class complex है, उलचा हुआ है, dynamic है, यानि change होता रहता है, situation recording, और principle एक general guideline है, यानि यह 3 option correct है, statement के लिए, यानि कि 13 question का option, बड़ी जो है, वो correct है, अगर आप पहले answer देना चाहते हैं, पढ़के आराम से, तो video please pause करके answer दे सकते हैं, और फिर आप चेक कर सकते हो कि आपका answer सही है, या गलत, और जो गलत answer आपको मिल रहा है, उसे please आप में लिखके रख लो, ताकि before exam आप एक बार द अच्छे माक्स आएंगे, और इन में से ही question फस्तिका examination, next question, principle of management emphasize on logical and rational decision making rather than on the base of bias and prejudice, the given statement highlight the knowledge of principle of management leads to, principle of management क्या है class, यह जो है, एक logical and scientific decision है, यानि कि यह scientific decision है, rational decision है, यह किसी के मन के हिसाब से नहीं होता, जाड़े scientific decision, तो 14 का option number, B correct है, option A जो है, वो लिखा हुआ है, providing manager with useful insight into reality, reality में देखने का मौका मिलता है, changes in environment, लेकिन नहीं, यह जो statement दिया गया है, यहाँ पे, logical and rational decision making rather than on the basis of bias and prejudice, आपके मन के according कुछ ही नहीं होगा, सब कुछ scientific decision होगा, बार-बार experiment किया जाएगा, employee के behavior को observe किया जाएगा, stopwatch लेकर उसके हिसाब से हर चीज का decision लिया adoption of hit and trial approach, मतलब कि management का जो personal judgment है, manager कहता है, नहीं ऐसा होता है, मैं काम दो गंटे में कर ले तो दो गंटे में होना चाहिए, मैं ब्रेक पांच ब्रेक होना चाहिए, office के timing, काम करने का method, यह सब वो अपने हिसाब से नहीं रख सकता, यह सब scientific observation है, rule of thumb का मतलब क्या होता है, कि अ principle से सब scientific approach होना चाहिए, scientific based होना चाहिए, next, considering the fact that it is difficult to find one single person with all need qualities, एक ही person क्लाज हर चीज में एक्सवर्ट नहीं हो सकता, तो टेलर ने पॉइंट किया है, specialist को through this technique, scientific of management, आपको पता होना चाहिए, functional formanship में, 4-4 boss, यानि कि 4-4 expert को टेलर ने बोला है, suggest क्या है, रखने के लिए, चाहर प्रडक्शन डिपार्टमेंट में, और चाहर प्लानिंग डिपार्टमेंट में, इसका option number C, जो है, वो correct है, 17th question, principle of management क्या नहीं है, universal नहीं है, flexible नहीं है, absolute यानि कि absolute true नहीं है, यह डिपेंड करेगा, यह सिर्फ guidelines है, तो it is not absolute, 18th question, the objective of this technique of scientific management, तो obvious है, किसी नहीं किस टेकनिक है, to reduce a given line or a product to fixed type, size and characteristics, हमारा product fix होना, हमाज़ी size उनका एक जैसा होना चाहिए, fix type होना चाहिए, तो वो चीज किसके अंदर बताता है, method, differential, standardization, और functional formation, इसका जो सही option है, वो option number C है, standardization and simplification of work, यानि कि प्रड़क का standard बनाना चाहिए, जैसे मान लोग आता ना, जैसे आपने देखा हो कि राशन की दुकान पर जाते हो, चोड़े बॉल में उन्होंने चावल के दाने रखे होते हैं, अलग-अलग rate होता है, किसी का 50 रुपे, किसी का 100 रुपे, यह क्या होता है, तरीके से grading कर दीता है, standardization and grading, तो यानि कि इसका option C जो है, वो correct है, 19 question, I hope क आपका अच्छे से revision हो रहा होगा, जरूर प्लीज एक बार like जरूर करें, वीडियो को और share करना अपने दोस्तों के साथ, अगर आपको थोड़ा भी अच्छा लग रहा है, और मिलके revision करो, हर एक topic का वीडियो मेंने बना रखा है, देखो, और आप देखो, जज करो, यानि कि जो managers है, वो अपने फाइदे के लिए बिलकुल भी business के किसी activity का use ना करें, जैसे मैं आपको example देता हूँ, मालो A है, A का भाई C है, और C bricks बनाता है, क्या बनाता है, अब A किसी company में काम करता है, जिसका नाम है JP, ठीक है, JP Group, यह infrastructure company है, JP Group, यहाँ पे काम करता है, JP Group A से बोला की building बनानी है, तो A ने बोला ठीक है, हम जो bricks खरीदेंगे, वो B से खरीदेंगे, जब कि भी महंगा दे रहा है, लेकिन यह उसका दोस्त है, भाई है, यह इसी से bricks खरीदता है, यानि कि अपने फाइदे के लिए organization का नुकसान करा रहा है, इसका option C होगा, subordination of individual interest to general interest, हमें अपने फाइदे के लिए नहीं सोचना है, हमें organization के फाइदे के लिए सोचना है, B से अगर हम bricks खरीदते हैं, तो यह A का फाइदा और B का फाइदा होगा, लेकिन यह organization का loss होगा, इसलिए से B से समान नहीं करना चाहिए, इसे bricks उससे खरीदना चाहिए, जो उसको कम cost में अच्छी bricks थे, इसका option बसी है, अपना last question इसके साथ वीडियो को end करेंगे, और अगले मैं कल आपके लिए एक और वीडियो लेके आऊंगा, इसी तरीके से chapter number 3 की आप उस वीडियो को पूरा का पूरा देखना, और आप बताना comment section में, अभी मुझे कि out of 20 आपकी कितने प्लीज बीना subscribe करें, बीना hit like किये, प्लीज मज जाना और comment बताना ताकि मैं आप लोगों के साथ और जोड़ा रहा हूं, और ऐसी वीडियो बनाता रहा हूं, तो अपना last question है, इसके साथ खतम करेंगे, which principle of general management advocates that employed turnover should be minimized, कौन सा principle बताता है फेओल का, कि employees जो है, छोड़के नहीं जाने चीए, organization में, कम से कम employees जाने चीए, एक employee आता है, organization में, company काफी खर्चा करते है, उसके training पे, उसके development पे, और वो stable होता है, फिर हो छोड़के चला जाता है, company को ऐसे काफी नुकसान होगा, बार-बार employee आएंगे, छोड़के चले जाएंगे, frequent transfer और frequent termination से company को बच चाहिए, तो यह क्या कहता है, stability of personal, यहनि कि आपको employee की stability रखनी चाहिए, employee जल्द जल्दी छोड़के ना जाएं, ठीक है, I hope कि आपको पसंद आया होगा, next video में मिलते हम लोग continue करेंगे, thank you, subscribe करना चैनल को ऐसे और वीडियो पाने के लिए,